नमस्कार दोस्तों, 8 फरवरी 2021 के Daily Editorial Discussion में आपका स्वागत है। देखते हैं यहाँ पे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे। पहला आर्टिकल है infrastructure push now, fiscal consolidation later. इस बजट में बेसिकली जो बजट 2021-22 का आया है और उससे पहले जो थोड़ा बहुत टाइम आपका बचा है 20-21 का, उसके रिवाइज्ड एस्टिमेट्स आए हैं। अभी ये दोनों जो बजट फिगर्स निकल के आ रहे हैं, यहाँ पे खर्चा कुछ जरूरत से ज्यादा निकल के आ रहा है, ऐसा बोल रहे हैं डॉक्टर सी रंगराजन साहब और डॉक्टर डी के श्रीवास्तव साहब। सी रंगराजन जी कौन है आपको पता ही है, ये फॉर्मर चेयरमैन रह चुके हैं prime minister economic advisory council के और पहले गवर्नर भी रह चुके हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। तो इंडिया की इकोनॉमी की समझ इनकी बहुत ज्यादा है। और डी के श्रीवास्तव जी ये चीफ पॉलिसी एडवाइजर है अर्न्स्ट एंड यंग इंडिया के और फॉर्मर डायरेक्टर रह चुके हैं मद्रास स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स के। तो दोनों की नॉलेज काफी बड़ी है। ये बजट के रिस्पेक्ट में क्या किया गया है infrastructure के फील्ड में और फिस्कल कंसोलिडेशन को लेके उसके बारे में जो इनके व्यू पॉइंट्स हैं इसको समझेंगे। फिर इंडिया ईयू ट्रेड पैक्ट, ये क्यों एक बहुत मुश्किल काम है आगे आने वाले समय में, इसके बारे में कुछ पॉइंट्स दे रहे हैं कृष्णन श्रीनिवासन साहब। कृष्णन श्रीनिवासन जी पहले फॉर्मर सेक्रेटरी रह चुके हैं इंडिया के, और इनका बोलना क्या है, इनका बोलना यह है कि देखिए इंडिया ईयू ट्रेड पैक्ट मुश्किल इसलिए है क्योंकि यूरोपियन यूनियन आज की डेट में एक कंबाइंड एंटिटी है ही नहीं। जितना कंबाइंड यूरोपियन यूनियन बाहर से नजर आता है उतना है नहीं। यूरोपियन यूनियन की जो अलग-अलग कंट्रीज है ना, उनके व्यू पॉइंट्स में, उनके काम करने के तरीके में, उनके सोचने के तरीके में बहुत डिफरेंसेस हैं और उन डिफरेंसेस के कुछ एग्जांपल्स इस पर्टिकुलर आर्टिकल में दिए हुए हैं। तो ये भी उतना ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जितना पहला इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। यहाँ ऑस्ट्रेलिया ओपन से रिलेटेड कुछ बातें कही जा रही हैं। ये एक स्पोर्टिंग टूर्नामेंट है जो हर साल ऑस्ट्रेलिया में होता है, तो कुछ पॉइंट्स से देख लेंगे इसको, कुछ खास नहीं है ये आर्टिकल। और ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टेइंग वॉचफुल। ओके, और आज के एडिटोरियल में दो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं जो कि मैं आपको अलग से समझाऊंगा। एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट तो ये है कि जो आपका फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है, ये एमएसपी के खर्चे कहां से लेके आता है और वो खर्चे कितने ज्यादा लॉजिकल है और कितने लॉजिकल नहीं है। दूसरी एक वीडियो मैं आपके लिए अलग से इसलिए भी लेके आऊंगा कि हेल्ड टू मैच्योरिटी डिस्पेंसेशन क्या है। मतलब कि अभी रिसेंटली आरबीआई ने सरकार के लिए पैसा जुटाने के दो तरीके लेके आए हैं। एक तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी सीधे सीधे स्मॉल इन्वेस्टर्स खरीद सकते हैं, जिसके बारे में मैंने कल वीडियो बनाई थी। दूसरा एसएलआर कोटा वाली सिक्योरिटीज में जो मैच्योरिटी पीरियड है उसको बढ़ा दिया गया है। तो ये दो एक्स्ट्रा वीडियोस हैं, दो एक्स्ट्रा इकोनॉमिक के कंसेप्ट्स हैं जिनको मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल था आज एडिटोरियल का, बट वो डिस्कस नहीं हो पाएगा क्योंकि उतना समय नहीं बचा है। तो बिना टाइम वेस्ट किए पहुंचते हैं अपने पहले आर्टिकल पे, infrastructure push now, fiscal consolidation later. Union budget has provided reasonable stimulus to growth, but concerns about fiscal deficit remain.
वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों अगर अब तक आपने नहीं दबाया उस वीडियो को शेयर कर दीजिए, मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे लिंक दिया हुआ, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके जेन्युइन डाउट्स का जवाब दूंगा। मुझे हेल्प करने के लिए आप ज्वाइन बटन दबा के चैनल के मेंबर बन सकते हैं। current affairs की वीडियो ले लीजिए, newspaperanalysis ले लीजिए, एनसीईआरटी 6 से ट्वेल्थ, पॉलिटी, इकोनॉमी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी किसी की भी ले लीजिए, लक्ष्मीकांत स्पेक्ट्रम, सब कुछ मैंने आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट बना रखा है, कोई भी वीडियो पेड नहीं है, तो आप ज्वाइन बटन दबा के हेल्प कर सकते हैं। कुछ एक दो वीडियोस एक्स्ट्रा भी मिल जाएंगी। देखिए जो फिस्कल ईयर रहा है 2020-21 ये बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी रहा है, क्योंकि हमें एक बहुत बड़ी इकोनॉमिक क्राइसिस देखने को मिली और ये इकोनॉमिक क्राइसिस की वजह कोई इकोनॉमिक नहीं है, इसकी वजह एक नॉन इकोनॉमिक फैक्टर है, पैंडेमिक। पैंडेमिक आया, सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज बंद गई, भैया बेड़ा गर्क हो गया इकोनॉमी का। नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने एस्टिमेट किया है कि इकोनॉमी 7.7% से श्रिंक करेगी, हालांकि इससे बहुत ज्यादा से श्रिंक कर सकती है, ये लीस्ट एस्टिमेट है। इन सब चीजों के बीच में यूनियन बजट आया 2021-22 का, और यूनियन बजट से बहुत सारी उम्मीदें थी। कहीं ना कहीं बहुत सारे लोगों का ऐसा बोलना है कि यूनियन बजट बहुत अच्छा है, उम्मीदों पर खरा उतरा है, और कुछ लोग तो परमानेंट ऐसे होते ही हैं जो हर चीज की यहाँ पे बुराई करते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं यूनियन बजट में जिस हिसाब का एक्सपेंडिचर, जिस हिसाब का इन्वेस्टमेंट यहाँ पे एनविसेज किया है सरकार ने, भाई फिस्कल डेफिसिट बढ़ने वाली है। फिस्कल डेफिसिट अब डेली मर्रा का शब्द हो गया है ये फिस्कल डेफिसिट, कहने का मतलब है सरकार का खर्चा और सरकार की कमाई। तो सरकार का खर्चा जितना ज्यादा है कमाई से, उतना ही सरकार को मार्केट से पैसा उधार उठाना पड़ेगा। तो जितना एक्स्ट्रा पैसा मार्केट से उधार उठा रहा है अपने खर्चे को मीट करने के लिए रेवेन्यू से ऊपर, उसको आप बोलोगे फिस्कल डेफिसिट सिंपल भाषा में। हालांकि इसकी और भी टेक्निकल डेफिनेशंस होती हैं। फिर अगर बात करें तो देखिए सेंट्रल एक्सपेंडिचर यानी केंद्र सरकार का खर्चा, और ये खर्चा किसके लिए, 2021-22 के बजट एस्टिमेट्स के लिए। तो ऑब्वियसली बात है, 1 फरवरी 2021 को बजट रखा गया 2021-22 का, कि 2021-22 मतलब कि 1 अप्रैल 2021 से लेके 31 मार्च 2022 तक हमारे पास खर्चा कितना आएगा, पैसा कितना आएगा और हम खर्चा कितना करेंगे। ये तो हो गया बजट एस्टिमेट। और 2020-21 फाइनेंशियल ईयर ऑलरेडी चल रहा है, 1 अप्रैल 2020 से 31 मार्च 2021, अभी 31 मार्च 2021 आने में समय बचा है, इस फाइनेंशियल ईयर को खत्म होने में समय बचा है, डेढ़ महीने से ज्यादा बचा हुआ है। तो इस टाइम पीरियड में सरकार कितना खर्चा कर देगी कि भाई 1 फरवरी 2020 को जो बजट आया था उसके रिस्पेक्ट में एक्स्ट्रा खर्चा बढ़ जाए। पहले आता है बजट एस्टिमेट, बाद में आता है revised estimate. Budget estimate financial year शुरू होने से पहले आता है, तो उसमें ये अंदाजा लगाया जाता है कि इस फाइनेंशियल ईयर में हम इतना पैसा खत्म करेंगे। और रिवाइज एस्टिमेट कब आता है? जब उस फाइनेंशियल ईयर का एक सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ टाइम निकल चुका होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप देखो तो 1 अप्रैल 2020 से आज जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं 8 फरवरी 2021, ऑलमोस्ट आप ये मान के चल लीजिए कि लगभग साढ़े दस ग्यारह महीने बीत चुके हैं इस फाइनेंशियल ईयर के। तो बहुत लंबा टाइम इस फाइनेंशियल ईयर का निकल चुका है। तो अब हल्का फुल्का ये आइडिया लगाया जा सकता है सरकार के द्वारा कि टोटल कितना खर्चा होगा। तो जो टोटल कितना खर्चे का फिगर निकल के आता है रिवीजन करके, उसको रिवाइज्ड एस्टिमेट्स बोलते हैं। और कोई एक रिवाइज एस्टिमेट नहीं आता है, first revised estimate, second revise estimate, third revise estimate, fourth revise estimate, सरकार जितने चाहे उतने रिवाइज एस्टिमेट निकाल सकती है। लेकिन 2020-21 का रिवाइज्ड एस्टिमेट और 2021-22 का बजट एस्टिमेट ये साफ-साफ ये बताता है कि भैया खर्चा अगले साल में बहुत ज्यादा होने वाला है और इस साल के रिवाइज्ड एस्टिमेट के हिसाब से बहुत ज्यादा होने वाला है। अब यहां पे इसके लिए कुछ डाटा को कोट किया जा रहा है, खासकर कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स के डाटा को। और उससे पहले एक बात बोली जा रही है, since three quarters of two twenty twenty one have already passed, the expenditure push for 2020-21 revised estimate over actual expenditure in 2019-20 has to be implemented in the last quarter. देखिए 2019-20 में जितना भी बजट फिक्स किया गया था और 2020-21 में जितना भी बजट फिक्स किया जा रहा है रिवाइज्ड एस्टिमेट के थ्रू, तो जितना भी एक्स्ट्रा अब 2020-21 का बजट है 2019-20 का, उसको लास्ट क्वार्टर में खत्म करना है, क्योंकि तीन क्वार्टर तो खत्म हो चुके हैं। पहला क्वार्टर कब से कब था? अप्रैल मई जून। दूसरा क्वार्टर जुलाई अगस्त सितंबर, तीसरा क्वार्टर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, चौथा क्वार्टर जनवरी फरवरी मार्च, जनवरी फरवरी मार्च चौथा क्वार्टर चल रहा है। जो एक्स्ट्रा पैसा है विद रिस्पेक्ट टू 2019-20 फाइनेंशियल ईयर जितना भी बड़ा है 20-21 में, उसको खत्म करना है, तो अभी खत्म करना है 31 मार्च तक। अभी कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट का डाटा ये बोलता है कि जितना भी अभी के लिए एस्टिमेट किया गया है इस बजट में रिवाइज्ड एक्सपेंडिचर फॉर 2020-21, अगर आप उसको खत्म करते हो तो कहीं ना कहीं 2019-20 का जो लास्ट क्वार्टर था और 2020-21 का लास्ट क्वार्टर है, अगर आप इन दोनों के फिगर्स को कंपेयर करो तो 2019-20 के लास्ट क्वार्टर के टोटल एक्सपेंडिचर से 102.9% ज्यादा एक्सपेंडिचर 2020-21 के लास्ट क्वार्टर में करना पड़ेगा। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर 109.9% से ज्यादा करना पड़ेगा 2020-21 के लास्ट क्वार्टर में when compare to 19-20, और कैपिटल एक्सपेंडिचर करना पड़ेगा 60.3% से ज्यादा। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर के फर्क समझते हैं। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वो खर्चा जो आप डेली मर्जा की, डेली मर्रा की खर्चों को चलाने में इस्तेमाल करते हो। कैपिटल एक्सपेंडिचर जब आप कोई नया और प्रोडक्टिव एसेट बनाने के लिए खर्चा करते हो उसको बोला जाता है कैपिटल एक्सपेंडिचर। जब आप डेली मर्रा के खर्चे चलाने के लिए एक्सपेंडिचर करते हो तो उसको बोला जाता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो अगर आप 2019-20 के लास्ट क्वार्टर को, जो कि कब से कब तक रहा होगा, वो रहा होगा 1 जनवरी 2020 से 31 मार्च 2020 तक, और 2020-21 फाइनेंशियल ईयर का जो अभी चल रहा है इसका लास्ट क्वार्टर कब से कब तक है, 1 जनवरी 2021 से 31 मार्च 2021। तो इन दोनों में जो खर्चे हो रहे हैं बहुत ज्यादा हो रहे हैं। टोटल एक्सपेंडिचर बढ़ रहा है लगभग 102.9%, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर बढ़ रहा है 109.9%, कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ रहा है 60.3%। मतलब सरकार गदर तरीके से पैसा खत्म कर रही है, छोटा मोटा नहीं, जबरदस्त पैसा खत्म कर रही है।
अब इसमें बहुत सारा पैसा जा रहा है अकुमुलेटेड फूड सब्सिडीज को देने में। फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया को पैसा सरकार बहुत समय से दे नहीं रही थी और फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया से बोल रही थी कि भैया तुम उधार ले लेके अपना खर्चा चलाओ। आपको पता है फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया क्या करता है? मिनिमम सपोर्ट प्राइस के अंदर जो भी प्रोक्योरमेंट होता है, ठीक है ना भाई, जो फार्मर से मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे गेहूं चावल खरीदे जाते हैं, जिसके चलते आपके पंजाब और हरियाणा के फार्मर्स इतना बवाल अभी कर रहे हैं, वो पैसा कौन पे करता है? एफसीआई पे करता है। एफसीआई के पास पैसा कहां से जाता है? वैसे तो एफसीआई सरकार को बोलता है हमको पैसा दो, लेकिन सरकार कभी-कभी बोलती है कि हम तुमको पैसा नहीं दे पाएंगे, तुम एक काम करो लोन उठा लो। तो एफसीआई एनएसएसएफ से, नेशनल स्मॉल सेविंग फंड से पैसा उठा लेता है। ये जो एफसीआई एनएसएसएफ से पैसा उठाता है, ये कितना सही है फाइनेंशियली और इकोनॉमिकली, इसके लिए मैं आपके लिए एक अलग से बहुत छोटी सी वीडियो बनाऊंगा जहां पे छोटे-छोटे कंसेप्ट में समझाने की कोशिश करूंगा। मैं वैसे भी कोशिश करूंगा कि मैं आपके लिए बहुत शॉर्ट वीडियोस लेके आऊं जहां पे कम में मैं आपको कंसेप्ट समझाने की कोशिश करूं। मैं बहुत बड़ी वीडियोस बनाता हूं, शायद बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड नहीं होते, जो बहुत सीरियस कैंडिडेट्स होते हैं वही बड़ी वीडियोस देखते हैं। तो मैं छोटी-छोटी वीडियोस बना के भी प्रिसाइज कंसेप्ट आपके लिए लाने की कोशिश करूंगा। बहरहाल जितनी भी उधारी हो रखी है एफसीआई के ऊपर, एनएसएसएफ से पैसा उठाने के चक्कर में एक बहुत मेजर पोर्शन इस उधारी का इस फाइनेंशियल ईयर के रिवाइज्ड एस्टिमेट में पटाने की कोशिश कर रही है सरकार। तो ऐसा बोला जा रहा है कि 2020-21 के रिवाइज्ड एस्टिमेट में एक लाख अड़सठ हजार अट्ठारह करोड़ की जो फूड सब्सिडी जो कि एफसीआई ने उधार उठा रखी है एनएसएसएफ से, ये सरकार वापस कर देगी एफसीआई को। और अगर ऐसा वापस कर दिया जाता है तो कहीं ना कहीं ये इकोनॉमी के लिए अच्छा है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये पैसा मार्केट से उधार उठाया गया है और वापस तो देखिए इसको करना ही पड़ेगा। और चूंकि एफसीआई का जो सब्सिडी का खर्चा था उसको सरकार पटा रही है अभी के बजट एस्टिमेट्स में, तो ओवरऑल अगर आप 2021-22 के बजट एस्टिमेट्स देखोगे तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में वो 2020-21 के रिवाइज्ड एस्टिमेट से 2.7% कम नजर आएंगे। क्योंकि 2020-21 के रिवाइज एस्टिमेट्स में एक लाख अड़सठ हजार अट्ठारह करोड़ का जो लोन था ना एफसीआई के ऊपर एनएसएसएफ का, इसको चुकाया जा रहा है। अगर इस लोन को आप हटा दो और एक्चुअली में सिर्फ फूड सब्सिडी की बात करो, ये जो पुराना एनएसएसएफ का लोन जमा हो गया एफसीआई के ऊपर, इसको कंसीडर ना करो, तो जरूर आप कह सकते हो कि 21-22 का जो बजट एस्टिमेट में रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है वो 2020-21 के रिवाइज्ड एस्टिमेट के रेवेन्यू एक्सपेंडिचर से 6.7% ज्यादा है, अगर ये एनएसएसएफ की एक्यूमुलेटेड फूड सब्सिडी को आप हटा दो तो। लेकिन हटाए क्यों, वो भी तो एक प्रकार की फूड सब्सिडी है। तो अगर उस फूड सब्सिडी को कंसीडर कर रहे हो तो 20-21 के जो बजट एस्टिमेट्स है ना, वो सॉरी 21-22 के जो बजट एस्टिमेट्स है ना, वो 20-21 के रिवाइज एस्टिमेट से कम हो जाएंगे। मुझे पता है ये ट्रिकी टॉपिक है, बहुत लोगों को समझ में नहीं आया होगा, इसके लिए मैं इसके ऊपर अलग से वीडियो बनाऊंगा। ये जो एनएसएसएफ से food corporation of India borrow करता है ना, इसको समझने के लिए मैं आपके लिए एक डिफरेंट वीडियो बनाऊंगा, तो आप चिंता ना करें। अभी के लिए आगे चलते हैं।
2020-21 के रिवाइज्ड एस्टिमेट्स में जो लास्ट क्वार्टर के खर्चे दिखाए जा रहे हैं, कुछ और एक्सपेंडिचर्स निकल रहे हैं। जैसे कि सरकार को बहुत सारा पैसा कभी-कभी प्राइवेट सेक्टर को देना पड़ता है, ऑटोनॉमस बॉडीज को देना पड़ता है, गवर्नमेंट एडेड इंस्टीट्यूशंस को देना पड़ता है। सरकार काफी लंबे समय तक इस पैसे को कभी-कभी डिले करके रखती है। सरकार वो सारा पैसा अभी रिलीज करने के चक्कर में कहीं ना कहीं government aided institute, private sector और ऑटोनॉमस बॉडीज को सरकार अगर पैसा देती है, उनका ड्यू पैसा, तो सरकार का खर्चा बढ़ेगा, बट कहीं ना कहीं ये ऑर्गेनाइजेशंस भी इकोनॉमी में ही पैसा खत्म करेंगे। तो ओवरऑल जो 20-21 के रिवाइज्ड एस्टिमेट्स हैं वो हमको बहुत ज्यादा नजर आ रहे हैं। लेकिन एक सिंपल लाइन में आपको समझाऊं तो ये जो रिवाइज्ड एस्टिमेट्स है ना, वो पहले की उधारी को चुका रहे हैं, इसलिए खर्चा बहुत ज्यादा होता नजर आ रहा है और पहले की उधारी चुक रही है। ऑन ग्राउंड बहुत ज्यादा आप कह सकते हो कि ग्राउंड लेवल पर काम नहीं हो रहा है। ऐसे एक्सपेंडिचर्स जो कि पहले एक्सपेंडिचर बुक में नहीं दिखाए गए थे, वो अब एक्सपेंडिचर बुक में दिखाए जा रहे हैं, इसलिए आपको खर्चा बहुत बड़ा लग रहा है, बट एक्चुअली में खर्चा बड़ा हुआ नहीं है, क्योंकि ये खर्चा पहले ही हो चुका है। आगे बात की जाए तो 21-22 के बजट एस्टिमेट्स में जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है उसको 26.2% से बढ़ाया गया। कैपिटल और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के फर्क समझ गए होंगे आप। कैपिटल एक्सपेंडिचर मतलब नए प्रोडक्टिव एसेट्स बनाना, तो आपने नया हॉस्पिटल बनाया, नया स्कूल बनाया, this is basically a capital expenditure. Okay, GDP के रिस्पेक्ट में बात की जाए तो 2019-20 में ओवरऑल जीडीपी का जो कैपिटल एक्सपेंडिचर था वो था 1.6%। 2020-21 के रिवाइज्ड एस्टिमेट्स में कैपिटल एक्सपेंडिचर कितना निकल के आ रहा है जीडीपी का, 2.3%। और 2021-22 के बजट एस्टिमेट्स में ओवरऑल जीडीपी का कितना परसेंट निकल के आ रहा है आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर, 2.5%। तो कहीं ना कहीं एक चीज जरूर अच्छी दिख रही है बजट में कि overall as a percentage of GDP जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अब सरकार खर्चे बढ़ा रही है तो क्या सरकार को ऐसा लग रहा है कि उसकी कमाई भी बढ़ेगी? तो भाई कहीं ना कहीं सरकार ने ये असेस किया है कि हाँ भाई सरकार के ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू बढ़ेंगे, लेकिन सरकार ने जो असेस किया है कि उसके ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू बढ़ेंगे, वो इस बात पे असेस किया है। सबसे पहला असेसमेंट तो इस बात पे कि जीडीपी ग्रोथ की रेट होगी, मतलब जीडीपी की ग्रोथ रेट होगी 14.4%। ये अपने आप में एक बड़ी बात है भाई। जीडीपी ग्रोथ रेट होना, नॉमिनल जीडीपी ग्रोथ रेट 14.4%, ऑब्वियसली बात है उसमें आप इन्फ्लेशन हटा दो तो ये फिगर 10 या 11% पे आ जाएगा अगर आप चार साढ़े चार परसेंट का इन्फ्लेशन मानते हो तो। तो सरकार ने एसेस किया है कि नॉमिनल जीडीपी ग्रोथ रेट 14.4% होगी, रियल जीडीपी ग्रोथ इन्फ्लेशन हटा के 10 से 11% होगी। तो इसके चलते जो टैक्स बॉयंसी है डायरेक्ट टैक्सेस की वो 1.6% होगी, इनडायरेक्ट टैक्सेस की 0.8% होगी। अब आप बोलोगे डायरेक्ट टैक्सेस इनडायरेक्ट टैक्सेस क्या होते हैं, तो आप इनकम टैक्स सीधे सीधे अपनी इनकम पे देते हो, वो हो गया डायरेक्ट टैक्स। आप किसी सामान को खरीदते हो उस पर जीएसटी देते हो, तो वो हो गया इनडायरेक्ट टैक्स। जैसे मान लीजिए आपने मेरे चैनल की मेंबरशिप्स खरीदी, अभी उस मेंबरशिप के लिए आपने एक सौ निन्यानवे रुपए दिया, तो उस एक सौ निन्यानवे रुपए में पच्चीस तीस रुपए तो जीएसटी ही है, वो जीएसटी सरकार के पास जाएगा, तो वो किस तरीके का टैक्स हो गया, इनडायरेक्ट टैक्स हो गया। तो आपको तो ये लगा कि एक सौ निन्यानवे मेरे पास आ गया, बट उसमें से जीएसटी भी इंक्लूडेड था जो सरकार के पास चला गया, तो ये कैसा टैक्स है, ये इनडायरेक्ट टैक्स है। और जीएसटी आपको बहुत सी खरीदी हुई चीजों में देना पड़ता है। अब यहां पे आता है एक कंसेप्ट किसका, टैक्स बॉयंसी का। What is this tax buoyancy? जब भी जीडीपी का साइज बढ़ता है, इकोनॉमी का साइज बढ़ता है, ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि कलेक्टेड टैक्स भी बढ़ेगा। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए 2010 चल रहा है और 2010 में जो जीडीपी है वो 40% से बढ़ गई। मैं बस आपको एक एग्जांपल बता रहा हूं कि जीडीपी 40% से बढ़ गई, ओके, ये 40% में थोड़ा ज्यादा बढ़ा रहा हूं, मैं बताता हूं कि मान लीजिए जीडीपी 10% से बढ़ गई और जो टैक्स कलेक्शन था, डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन, वो 40% से बढ़ गया। तो 2010 फाइनेंशियल ईयर में जीडीपी 10% से बढ़ी और टैक्स कलेक्शन 40% से बढ़ा। तो यहां पे टैक्स बॉयंसी क्या होगी, जितने परसेंट से टैक्स कलेक्शन बढ़ा है उसको न्यूमरेटर में रखो, जितने परसेंट से जीडीपी बढ़ी है उसको डिनोमिनेटर में रखो, दोनों को डिवाइड कर दो, 4 निकल के आ गई यहाँ पे टैक्स बॉयंसी। यानी percentage increase in tax collection divided by percentage increase in GDP, और ये चीज निकल के आ जाएगी आपकी टैक्स बॉयंसी। तो सरकार यहाँ एसेस कर रही है कि डायरेक्ट टैक्सेस में टैक्स बॉयंसी होगी 1.6%, इनडायरेक्ट टैक्सेस में होगी 0.8%, लेकिन ये सब चीजें इस बात पे डिपेंडेंट है कि नॉमिनल जीडीपी ग्रोथ रेट होगी 14.4%, जो अपने आप में बहुत बड़ा फिगर है, होगा भी कि नहीं होगा कहा नहीं जा सकता। उसके बाद भाई सरकार और कहां कहां से पैसा लाने की कोशिश कर रही है, तो सरकार बहुत सारे नॉन टैक्स रेवेन्यूज और नॉन डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट्स के ऊपर भी डिपेंड कर रही है। नॉन टैक्स रेवेन्यूज की अगर आप बात करिए, मतलब वो पैसा जो सरकार के पास टैक्स के अलावा बाकी इंस्ट्रूमेंट से आता है, अगर आप बात करें तो 2020-21 के रिवाइज्ड एस्टिमेट्स बोलते हैं कि जितना बजट किया गया था कि पैसा आएगा उससे 35.6% कम आया है। ओके, और 2020-21 में बेसिकली ये टारगेट किया जा रहा है कि नॉन टैक्स रेवेन्यूज 15.4% से बढ़ेंगे। चलिए यहां पे आप देखिए कि नॉन टैक्स रेवेन्यू में स्पेक्ट्रम सेल्स एक मेजर रोल प्ले करते हैं और नॉन डिपार्टमेंटल अंडरटेकिंग्स एक मेजर रोल प्ले करती है। नॉन डिपार्टमेंट अंडरटेकिंग्स, देखिए गवर्नमेंट की ऐसी बहुत सी कंपनीज होती हैं जो कि मार्केट में एक कॉमर्शियल एंटरप्राइज की तरह काम करती हैं। फॉर एग्जाम्पल इसरो की कॉमर्शियल आर्म एंट्रिक्स लिमिटेड, कहीं ना कहीं उसका थोड़ा उसके द्वारा कमाया गया ज्यादातर पैसा सरकार के पास आता है। सरकार स्पेक्ट्रम सेल करेगी अलग अलग, आप कह लीजिए कि भाई एयरटेल को, जियो को स्पेक्ट्रम सेल किए जाएंगे, उससे जो पैसा आएगा वो सरकार के पास जाएगा। तो इन सब के दम पे सरकार बोल रही है कि 2021-22 में उनके पास 15.4% नॉन टैक्स रेवेन्यू ज्यादा आएगा।
जिस पैसे के ऊपर सबसे ज्यादा सरकार डिपेंडेंट है वो है नॉन डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट। 2021-22 में सरकार ये एक्सपेक्ट कर रही है कि नॉन डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट 304% ज्यादा आएंगे। और अगर आप इसको कंपेयर करो 2020-21 के रिवाइज्ड एस्टिमेट्स में, तो 2021-20-21 के रिवाइज्ड एस्टिमेट्स में 32.2% की कटौती देखने को मिली है नॉन डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट्स में with respect to last financial year. तो एक ऐसा फील्ड जहां पे 32% कम पैसा आया है आपके पास पिछले फाइनेंशियल ईयर के कंपैरिजन में 2020-21 में, 2020-21 के कंपैरिजन में 2021-22 में 300% कैसे ज्यादा आ सकता है? तो यहां पे जो मेन चीज है वो है डिसइन्वेस्टमेंट। बहुत सारे जो हमारे प्राइवेट सरकारी इंटरप्राइजेस हैं इनको प्राइवेटाइजेशन की बात हो रही है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने कंपनी का नाम सुना होगा वाइजैग स्टील, उसकी जो कॉर्पोरेट ब्रांच है आर आई एन एल, राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड, उसको प्राइवेटाइज करने की बात कर रही है सरकार। स्ट्रेटेजिक सेल जिसको बोला जाता है वो करने की बात कर रही है। हालांकि उसके यूनियंस काफी लड़ाई कर रहे हैं, झगड़ा कर रहे हैं, देखते हैं क्या निकल के आता है उसमें। समझ गया बात को? तो ये कुछ तरीके हैं जिससे सरकार पैसा कमाना चाहती है। एक और तरीका है national monetisation pipeline. National monetisation pipeline में क्या होगा? एसेट मोनेटाइजेशन, यानी सरकार के पास जो भी जमीनें वगैरह पड़ी हुई हैं उन जमीनों को सरकार रेंट पे दे के बेच के अपने लिए थोड़ा बहुत पैसा इकट्ठा कर लेगी। तो सरकार टैक्स बॉयंसी पे जमीनें अपनी बेच के, गवर्नमेंट ओन लैंड को बेच के, ऑक्शन प्रोसेसेस के थ्रू, नॉमिनल जीडीपी ग्रोथ को देख के, टैक्स बॉयंसी देख के, डिसइन्वेस्टमेंट को देख के सरकार सोच रही है बहुत पैसा आ जाएगा। फिर सरकार का एक आप कह सकते हो कि बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट है जिसका नाम है नेशनल infrastructure पाइपलाइन। उसमें सरकार भी पैसा खत्म करेगी, चाहे वो केंद्र सरकार हो, राज्य सरकार हो, और प्राइवेट सेक्टर से भी एक्सपेक्टेड है पैसा खत्म करेगा। अभी कोरोना के समय में कौन सी प्राइवेट सेक्टर की कंपनी इतना पैसा डालेगी, ये देखने वाली बात है। हालांकि सोवरेन डेप्ट फंड्स डाल सकते हैं पैसा बाहर के देशों के, मलेशिया सिंगापुर के कुछ सोवरेन डेप्ट फंड्स ने इंटरेस्ट दिखाया भी है। एक डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट बनाने की बात की जा रही है जिसमें 20,000 करोड़ रुपया एलोकेट किया जाएगा। एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी और एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी बनाने की बात की गई यूनियन बजट में, जो कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स को देखेगा। फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन में 41% पैसा एलोकेट किया गया स्टेट्स को। सरकार ने ये देने से मान लिया है कि हाँ भाई हम सरकार दे देंगे। पहले 42% था, अब इसको 41% कर दिया गया है, क्योंकि एक स्टेट स्टेट नहीं रहा। जम्मू एंड कश्मीर जो पहले एक स्टेट था वो अब union territory of Jammu and Kashmir और यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख में टूट गया है। तो ऑब्वियसली बात एक स्टेट कम हो गया है तो स्टेट्स का जो ओवरऑल एलोकेशन है उसको भी थोड़ा कम किया गया है। लेकिन जो सेस का पैसा है वो तो भाई स्टेट्स के पास जाएगा नहीं। तो ओवरऑल अगर आप सेंटर का ग्रॉस रेवेन्यू रिसिप्ट देखो तो सरकार के पास पैसा आता है टैक्स के थ्रू भी और सेस के थ्रू भी। तो टैक्स का 41% सरकार किसको देगी? स्टेट्स को। लेकिन ओवरऑल टैक्स प्लस सेस के परसेंटेज की बात करो तो स्टेट्स के पास केवल 30% पैसा जाएगा, ऐसा बोला गया है 2021-22 के बजट एस्टिमेट्स में। तो कुल मिला के एंड में यही बोला जा रहा है भाई, कि 2020-21 में और 21-22 के फाइनेंशियल शॉक के बाद सरकार जबरदस्त तरीके से पैसा खत्म कर रही है। फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन ने बोला है कि भाई देखिए, सेंटर को और स्टेट्स को रिस्पॉन्सिबली पैसा खत्म करना पड़ेगा, आप आंख बंद करके पैसा खत्म नहीं कर सकते। इसलिए फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशन है कि एक high powered inter governmental group बनाइए जो कि सेंटर के खर्चे को भी मान एनालाइज करेगा और आपके स्टेट्स के खर्चे को भी एनालाइज करेगा। बेसिकली डेप्ट मैनेजमेंट करना ये एक बहुत बड़ी चीज है। अभी डेप्ट मैनेजमेंट कितना अच्छी तरीके से हो रहा है, कितना बुरी तरीके से हो रहा है, ये सरकार कभी होने नहीं देगी। क्योंकि सरकार अगर अपने पैसे को बोरो करने की चीज के ऊपर किसी तीसरी एजेंसी के लगाम लगने देगी तो सरकार की यहां पे ताकत कम होती है, जो कि सरकार होने नहीं देगी। ठीक है ना भाई। तो कुल मिला के यहाँ पे अब सरकार ने ओपनली बोल दिया है कि हम अपनी फिस्कल डेफिसिट को साढ़े चार परसेंट पे लेके जाएंगे दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक, और फिस्कल डेफिसिट तीन साढ़े तीन परसेंट पे इकोनॉमी को इतना नुकसान पहुंचा रही तो साढ़े चार परसेंट में तो क्या ही करेगी। और सबसे खास बात है कि अगर आप इक्कीस बाईस की बात करो तो इक्कीस बाईस में इंटरेस्ट पेमेंट पता है कितना निकल के आएगा रेवेन्यू रिसिप्ट्स का? पैंतालीस परसेंट। ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अगर सौ रुपया आता है टैक्स से तो पैंतालीस रुपए तो पुराने लोनों पे इंटरेस्ट देने पे चला जाएगा। तो आप क्या ही डेवलपमेंट करोगे? आप इस हद तक उधार ले लोगे कि अगर आपके पास टैक्स रिसिप्ट सौ रुपए आ रही है रेवेन्यू रिसिप्ट्स, तो इसमें से पैंतालीस परसेंट तो आप पुराने उधार का ब्याज ही चुकाओगे। तो this is not a financial viable way to move forward. ये बात यहां पे बोलने की कोशिश कर रहे हैं सी रंगराजन साहब और आपके डी के श्रीवास्तव साहब। सरकार को कितनी समझ में आएगी नहीं आएगी पता नहीं, और सरकार भी क्या करे। कुछ लोग बोलते हैं पैसा ज्यादा खत्म करो, कुछ लोग बोलते हैं पैसा कम खत्म करो। इतनी ज्यादा प्रिकेरियस इकोनॉमिक सिचुएशन आ रखी है और सरकार के पहले के डिसीजंस भी कोई बहुत खास अच्छे रहे नहीं है। तो कुल मिला के केओस मच रखा है इकोनॉमिक फील्ड में। तो जो हो रहा है हम लोग बस इतना ही कर सकते हैं कि उसको एनालाइज करते रहेंगे। फाइनली आते हैं and India EU trade pact में स्टिल रिमेन एल्यूसिव। यहां पे कोविड नाइनटीन की बात की जा रही है, ब्रेग्जिट की बात की जा रही है, किस हद तक इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बीच में एक ट्रेड पैक्ट हो जा रहा है उसकी बात की जा रही है, और यूरोपियन यूनियन किस हद तक अंदर से टूटा हुआ है उसकी बात की जा रही है। ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर को इंडिया में बुलाया गया रिपब्लिक डे की परेड को अटेंड करने के लिए, वो आ नहीं पाए क्योंकि यूके में कोरोना वायरस ज्यादा फैला था, और फिर कहीं ना कहीं किसी को नहीं बुलाया गया हमारी रिपब्लिक डे परेड में क्योंकि कोरोना वायरस पूरी दुनिया में फैल रहा था। और रिपब्लिक डे तो क्या ही मनाया इस बार, रिपब्लिक डे परेड पे तो किसका ध्यान नहीं था, तो ट्रैक्टर परेड पे ध्यान था इस बार तो जबरदस्त तरीके से। चलिए वो एक अलग बात है। अगर बात की जाए तो इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बीच में अगर आप ट्रेड पैक्ट की बात करो, इंडिया यूई ट्रेड पैक्ट की, तो क्या इंडिया ईयू ट्रेड पैक्ट पे बात आज से हो रही है? नहीं भाई, 2007 से बात हो रही है। 2007 में ही इंडिया और ईयू के ट्रेड पैक्ट के ऊपर बात शुरू हो चुकी है, लेकिन ये साइन कभी नहीं हो पाया। उसके बहुत से रीजंस थे। पहली बात तो प्रोफेशनल्स का मूवमेंट, ईयू वाले नहीं चाहते कि इंडिया वाले एक आप कह सकते हो बल्क में आके उनके देश में घुसे, क्योंकि इंडिया में लोग ज्यादा है, उनके अंदर स्किल्स ज्यादा है और वो कम दाम पे काम करने को तैयार है, तो ईयू वालों की सबकी नौकरी खा जाएंगे इंडिया वाले।
फिर इंडिया में ह्यूमन राइट्स और एनवायरमेंटल इश्यूज को लेके ईयू इंडिया पे डंडा मार रहा था, इंडिया वालों ने वो नहीं माना। अब दोनों तरफ से चीजें होती हैं, ईयू वाले इंडिया के प्रोफेशनल्स को घुसने नहीं दे रहे तो इंडिया वाले बोल रहे हैं हम तुम्हारे एनवायरमेंटल लॉस को क्यों माने, ठीक है। फिर ईयू वाले इंडिया के ऊपर इल्जाम लगाते हैं कि आप ज्यादा टैक्स लेते हो, आपका टैक्स रिजीम इनकंसिस्टेंट है, आप आर्बिट्रल अवार्ड्स को नहीं मानते हो। आर्बिट्रल अवार्ड्स मतलब कि अगर यूरोपियन यूनियन की कोई कंपनी इंडियन गवर्नमेंट को घसीटे इंटरनेशनल टैक्स डिस्प्यूट मैकेनिज्म में और 200 मिलियन 300 मिलियन डॉलर का फाइन मार दिया जाए इंडियन गवर्नमेंट के ऊपर, तो इंडियन गवर्नमेंट उस पैसे को चुकाए। इस सब चीजों के लिए इंडियन गवर्नमेंट बोल देती भाई हम पैसा नहीं चुकाएंगे, सीधी बात है। तो कुल मिला के यहां पे अगर आप बात करो इंडिया और यूरोपियन यूनियन की, तो यूरोपियन यूनियन को सिर्फ इंडिया के कंटेक्स्ट में नहीं, आपको बाकी देशों के कंटेक्स्ट में भी देखना पड़ेगा। कहीं ना कहीं अगर आप देखो कोविड नाइनटीन से पहले और ब्रेग्जिट से पहले जितनी बड़ी यूएस की इकोनॉमी थी, ऑलमोस्ट उतनी ही बड़ी आपकी यूरोपियन यूनियन की भी इकोनॉमी थी। और यूरोपियन यूनियन की बहुत सी कंट्रीज इंडिया की मेजर ट्रेड और इन्वेस्टमेंट पार्टनर है, यूएस भी एक बहुत बड़ी पार्टनर है। अगर आप बात करो तो ईयू में भी ज्यादातर कंट्रीज डेमोक्रेसी है, इंडिया भी एक डेमोक्रेसी है। तो वैसे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों कंट्रीज में ट्रेड अच्छी तरीके से हो सकता है, सब कुछ हो सकता है। लेकिन आज की डेट में जो इंटरनेशनल माहौल चल रहा है वो काफी टर्बुलेंट है, काफी पोलराइज्ड माहौल है। और ये जो पोलराइजेशन है ये यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के आने के बाद बहुत ज्यादा बढ़ गया है। कहीं ना कहीं 2020 में अगर देखा जाए, डोनाल्ड ट्रंप ने जिस प्रकार की डिविजिव पॉलिसीज को पूरी दुनिया में प्रमोट किया है ना, यूरोपियन यूनियन के अंदर भी एक स्ट्रक्चरल लैक ऑफ यूनिटी नजर आई है। कहीं ना कहीं अगर आप देखो तो यूरोपियन यूनियन भी उतना रिस्पॉन्सिबल है नहीं जितना उसको समझा जाता है। फॉर एग्जांपल, यूरोपियन यूनियन के अंदर एक ट्रू ट्रिलियन डॉलर के रिकवरी पैकेज की बात हो रही थी, तो कोविड नाइनटीन से लड़ने के लिए यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज के बीच में पैसा डाला बांटा जाएगा, लगभग दो ट्रिलियन डॉलर्स। अभी जब ये दो ट्रिलियन डॉलर्स पैसा बांटा जा रहा था यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज के बीच में, तो यूरोपियन यूनियन ने बोला कि सारी कंट्रीज के ऊपर कुछ नॉर्म्स लगाए जाएंगे तभी आपको पैसा मिलेगा, कि आप गुड गवर्नेंस करोगे, आप ह्यूमन राइट्स का ध्यान रखोगे, आप जुडिशरी की इंडिपेंडेंस को तोड़ोगे नहीं। इस प्रकार की अगर आप शर्तों को पूरा करते हो तो जो टू ट्रिलियन डॉलर्स का इकोनॉमिक पैकेज इसमें से आपको पैसा दिया जाएगा। यूरोपियन यूनियन में हंगरी और पोलैंड उठ के साफ खड़े हो गए कि हमारे ऊपर कोई कंडीशन मत लगाइए, हमको पैसा दोगे तुम लेकिन कंडीशन मत लगाओगे। मतलब यूरोपियन यूनियन में अगर पैसा बांटा जा रहा है कंट्रीज के बीच में, तो कंट्रीज खड़े होकर बोल रही कि हमारे ऊपर गुड गवर्नेंस के चार्जेस मत लगाओ, कंडीशंस मत लगाओ, ठीक है ना, पैसा हम लेंगे। पैसा हम क्यों लेंगे? क्योंकि तुम हमारे पार्ट बने हुए हैं, हम तुम्हारे, और पैसा नहीं दोगे तो हम ब्रेग्जिट की तरह हम भी निकल लेंगे। हालांकि हंगरी और पोलैंड की इकॉनमी इतनी स्ट्रांग नहीं है जितनी ब्रिटेन की इकॉनमी स्ट्रांग है, बट कहीं ना कहीं यूरोपियन यूनियन के अंदर के जो दर्रे हैं ना, वो साफ-साफ बाहर निकल के आ रहे हैं।
और जितना जुड़ा हुआ यूरोपियन यूनियन नजर आता है उतना जुड़ा हुआ यूरोपियन यूनियन है नहीं। ब्रिटेन में एक पॉपुलिस्ट मूवमेंट चला और वो पॉपुलिस्ट मूवमेंट क्या बोलता था कि भैया हमको यूरोपियन यूनियन का पार्ट नहीं रहना, हमारी एक अलग आइडेंटिटी है। और इस प्रकार के पॉपुलिस्ट मूवमेंट केवल ब्रिटेन में नहीं, जर्मनी में, नीदरलैंड्स में और यूरोपियन यूनियन के बहुत से देशों में चल रहे हैं। बहुत से देश ऐसे हैं, उनकी पॉलिटिकल पार्टीज ऐसी हैं जो कह रही हैं कि भाई यूरोपियन यूनियन से बाहर निकलो। फॉर एग्जाम्पल जर्मनी में एक पार्टी है अल्टरनेटिव फॉर जर्मनी, नीदरलैंड्स में एक पार्टी है गीट विल्डर्स। ये सब बड़ी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं इन कंट्रीज की जो कि कह रही हैं कि हमको यूरोजोन का हिस्सा नहीं रहना है। क्योंकि यूरोजोन में कुछ इस प्रकार की पॉलिसीज लेके आई जा रही हैं जो कि बहुत सी कंट्रीज को सही समझ में नहीं आ रही है। जैसे कि for example secularism. European Union को अगर आप एक पॉलिटिकल एंटिटी और एक कल्चरल एंटिटी की तरह मानो तो ये सेक्युलरिज्म को प्रमोट करते हैं। और जब भी कोई माइग्रेंट क्राइसिस आती है, जैसे सीरिया में सिविल वॉर छिड़ गया और बहुत सारे मुस्लिम रिफ्यूजीज यूरोपियन यूनियन में घुस गए, तो because you are part of European Union आपने बहुत सारे मुस्लिम रिफ्यूजीज को अपने देश में जगह दी। लेकिन इस चीज के अगेंस्ट अब ओपनली बोलने लगे हैं, जैसे Dutch prime minister Mark Rutte ने बोला, French prime minister French president Emmanuel Macron ने बोला। इन्होंने ओपनली इस्लाम को क्रिटिसाइज किया और बोला कि ये जो इमिग्रेंट्स हमारे देश में आके सेटल हो गए, कहीं ना कहीं इनकी वजह से प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। ठीक है भाई, तो कुल मिला के यूरोपियन यूनियन जो एक एंटिटी की तरह बन के खड़ा हुआ है, उस कंबाइंड एंटिटी की जो चॉइसेस रही हैं, उन चॉइसेस के साथ जो इंडिविजुअल मेंबर स्टेट्स है ना, वो वाक्य नहीं कर पा रहे हैं, वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। और आज की डेट में पहले के समय से अगर आप बात करो तो फॉरेन पॉलिसीज के इशू में यूएस और यूरोप एक लेवल पे रहते थे, कहीं ना कहीं चीजों को एक नजरिए से देखते थे। लेकिन जिस प्रकार की पॉलिटिक्स को डोनाल्ड ट्रंप लेके आए हैं, उसके बाद तो अब यूएस से डिस्कस करना भी जरूरी नहीं सकता यूरोपियन यूनियन। यूरोपियन यूनियन ने चाइना के साथ कॉम्प्रिहेंसिव एग्रीमेंट और इन्वेस्टमेंट साइन कर लिया और यूएस से इस बारे में बातचीत करनी तक जरूरी नहीं समझी, डोनाल्ड ट्रंप से बातचीत करनी तक जरूरी नहीं समझी। तो कुल मिला के यूरोपियन यूनियन अब अपने डिस्कशंस बिना यूनाइटेड स्टेट्स से डिस्कस करके ले रहा है। वो यूएस और चाइना के टग ऑफ वॉर में ज्यादा इन्वॉल्व नहीं होना चाहते, वो सिर्फ अपनी प्रोग्रेस को देखना चाहते हैं। और अगर आप मिलिट्री की बात करो ना, सिक्योरिटी और डिफेंस पॉलिसी की बात करो ना, तो भी वहां पे डर रहे हैं। फ्रांस की जो इमैनुअल मैक्रोन है वो ये चाहते हैं कि यूरोप की खुद की सिक्योरिटी अच्छी हो, यूरोप की आर्मी बड़ी हो, यूरोप की मिलिट्री बड़ी हो। और जर्मनी, नीदरलैंड्स, पुर्तगाल जैसे कंट्रीज क्या चाहते हैं कि भाई हम आर्मी वगैरह पे ज्यादा पैसा नहीं खत्म करना चाहते, हमारी यूएस से अच्छी दोस्ती, हम नाटो के मेंबर हैं, तो हमारे ऊपर अगर अटैक होगा तो भाई नाटो हमको बचाने के लिए आएगा, तो हम चाइना रशिया जैसी बड़ी मिलिट्री मेंटेन नहीं कर पाएंगे। तो इस बात पे भी बहुत ज्यादा डिस्कॉर्ड है। कुछ लोग बोलते हैं कि अपनी मिलिट्री डेवलप करो, कुछ लोग बोलते हैं क्या जरूरत है भाई, नाटो बचा तो रहा है हमको। और भी बहुत सी वजह है जिसके चलते यूरोपियन यूनियन में दर्रे नजर आ रहे हैं, जैसे कि कोविड नाइनटीन के पैंडेमिक के चलते नीदरलैंड्स में 40 साल में पहली बार दंगे हुए। इटालियन प्राइम मिनिस्टर ने अभी रिसेंटली रिजाइन कर दिया है। क्यों रिजाइन कर दिया? क्योंकि कोविड नाइनटीन का जो आप कह सकते हैं रिस्पॉन्स रहा है वहां की रूलिंग सरकार का, वो बाकियों को पसंद नहीं आ रहा, तो कोalition टूट गया इटली का, तो भाई वहां के प्राइम मिनिस्टर ने ये रिजाइन कर दिया। इसको मैंने एडिटोरियल में डिस्कस किया था आपने।
पुराने एडिटोरियल्स नहीं देखे तो देखिए जाके, लगभग एक हफ्ते दस दिन पहले के। तो ओवरऑल देखा जाए तो डिवीजन्स बहुत ज्यादा और वैक्सीन नेशनलिज्म निकल के आ रहा है। वैक्सीन एक ऐसी चीज थी, कोविड नाइनटीन की वैक्सीन खासकर, जिसमें यह बोला जा रहा था कि भाई आप देश देश मत करो, आप पूरी दुनिया की बात करो, ह्यूमैनिटी की बात करो, बट वो भी नहीं हो रहा है। जर्मनी और फ्रांस ने पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट के एक्सपोर्ट को बंद कर दिया। बहुत सारी कंट्रीज यूरोपियन यूनियन की फाइजर और मॉडर्ना के ऑर्डर्स करके बैठी और वो बोल रही हैं कि सारे हमको दे दो, मतलब जितने भी लोगों को हमको वैक्सीनेशन देना है उससे दो दो तीन तीन चार चार गुना ऑर्डर करके वो बैठे हैं। तो कुल मिला के ये जो यूरोपियन सॉलिडेरिटी है ना, यूरोपियन यूनियन को एक सिंगल पॉलिटिकल एंटिटी की तरह दिखाने वाली जो बात है ना, वो बस अब एक बात बन के रह गई है। एक्चुअल लेवल पे उसका ग्राउंड इंप्लीमेंटेशन हो नहीं रहा है। समझ गए, ये बात यहाँ पे बताई जा रही है। तो यूरोपियन यूनियन के दर्रे और क्यों यूरोपियन यूनियन का इंडिया के साथ एक कॉम्प्रिहेंसिव ट्रेड पैक्ट होना मुश्किल है, ये बात हमको पता चल गई है। तो अब आप समझ गए ना कि इंडिया का ट्रेड पैक्ट क्यों हो, नहीं हो सकता यूरोपियन यूनियन के साथ। रीजन ये है कि फ्रांस इंडिया को अलग तरीके से देखेगा, जर्मनी इंडिया को अलग तरीके से देखेगा, इटली अलग तरीके से देखेगा। अगर सारी कंट्रीज एक पॉलिटिकल लेंस से इंडिया को देख रही होती तो कहीं ना कहीं एक ट्रेड पैक्ट हो सकता था। चाइना के साथ एक ट्रेड पैक्ट इन्होंने इसलिए कर लिया क्योंकि चाइना की इकोनॉमिक प्रोवेस, चाइना की मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी, चाइना पे सप्लाई चेन्स की डिपेंडेंस बहुत ज्यादा है। तो चाइना के सामने मजबूरी है झुकना, बट इंडिया के सामने मजबूरी नहीं है झुकना यूरोपियन यूनियन के। इंडिया इतना स्ट्रांग अभी के लिए नहीं है। फिर बात करते हैं क्लोज्ड ओपन। यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात हो रही है। ऑस्ट्रेलियन ओपन मेलबर्न में शुरू हुआ मंडे को। भाई कोरोना वायरस के एरा में ऑस्ट्रेलियन ओपन को बहुत सोच समझ के शुरू किया गया। पिछले साल यूएस ओपन भी हुआ, फ्रेंच ओपन भी हुआ, सक्सेसफुली कंडक्ट कराया गया नॉर्थ अमेरिका में, यूरोप में। ऑस्ट्रेलिया ने सोचा हम भी करवा लेंगे। ऑस्ट्रेलिया एक ऐसा देश है जो कि कोरोना वायरस को रोकने में काफी सक्सेसफुल रहा है। अगर आप बात करो ऑस्ट्रेलिया की तो जो टोटल नंबर ऑफ केसेस है ऑस्ट्रेलिया में वो 28,850 है। टोटल नंबर ऑफ डेथ्स 1000 भी नहीं है। और कहीं ना कहीं ऐसे समय पे ऑस्ट्रेलिया में जब इतने तगड़े लॉकडाउन्स रहे हैं, बाहर से किसी को अंदर आने नहीं दिया जा रहा है, ऐसे समय पे इस टेनिस टूर्नामेंट को कराने के लिए हजार प्लेयर्स को दुनिया भर से उठा के लेके आना, तो कहीं ना कहीं जो ऑस्ट्रेलिया की जो टेनिस ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने जो हो सकता था वो किया। टेनिस ऑस्ट्रिया ने आप देखिए कि पहले तो 40 मिलियन डॉलर्स खत्म किए प्लेयर्स के क्वारंटीन पे, 6 वार्म अप इवेंट्स कराए, ओके, तीस हजार फैंस को घुसने की परमिशन दी। हर चीज जितना ज्यादा प्रॉपर तरीके से, जितना ज्यादा अलर्ट तरीके से टेनिस ऑस्ट्रेलिया कर सकता था उसने किया, ओके, सब कुछ किया। लेकिन एक पॉजिटिव केस आ गया उस होटल में जहां पे कोरोना वायरस, जहां पे ये टेनिस से रिलेटेड जितने भी प्लेयर्स थे वो रुके हुए थे, वहां पे एक पॉजिटिव केस आ गया। उस पॉजिटिव केस के आने के चक्कर में बहुत सारे प्लेयर्स को फिर से क्वारंटीन में भेज दिया गया, ठीक है ना। ओवरऑल ये जो पूरा का पूरा इवेंट है ये जितना अच्छी तरीके से आगे जा रहा था उतनी तेजी से रुक गया। अभी इस एक कोरोना वायरस के केस में ये इवेंट तो देखिए कैंसिल होने वाला है नहीं, इवेंट तो होगा, बट कहीं ना कहीं कोरोना वायरस किस हद तक चीजों को तोड़ने की ताकत रखता है, किस हद तक आपके सारे के सारे अरेंजमेंट्स को बेकार करने की ताकत रखता है, ये चीज यहाँ पे नजर आ रही है। समझ गए? और यही चीज यहाँ पे बताई जा रही है। और फाइनली आ जाते हैं भैया हम लोग आज के आखिरी आर्टिकल पे, staying watchful, RBI can not afford to drop it guards on vigilance over prices with interest rate solo. क्या बताई की जा रही है यहाँ पे? आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई और फिर से इन्होंने अपने बेंचमार्क इंटरेस्ट रेट्स को अनचेंज रखा है, उसको बढ़ाया नहीं, ना कम किया ना बढ़ाया। ऑलरेडी आरबीआई का जो रेपो रेट है वो कम ही चल रहा है। इस समय पे रेपो रेट कम रखने की वजहें क्या थी आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के पास? तो एक अच्छी वजह तो ये थी कि जो सीपीआई इन्फ्लेशन था दिसंबर का वो 4.6% था, और ये 4.6% कोई कम तो नहीं बोलूँगा लेकिन फिर भी कहूँगा सही है, क्योंकि पिछले 6 लगातार महीनों से जो सीपीआई इन्फ्लेशन का फिगर था वो 6% से ज्यादा था, बहुत लंबे समय के लिए तो 7.5% तक पहुँच गया था। तो जब सीपीआई इन्फ्लेशन की फिगर 7.5% तक पहुँच रहे थे, ऐसे में अगर फिगर 4.6% पे आ गया दिसंबर में, तो ये तो एक अच्छी बात है ना। तो कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन जब कंट्रोल में आया तो आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में जो भी मेंबर्स हैं उनको लगा कि भाई चलो कुछ हद तक तो हम लोग एकोमोडेटिव स्टांस रख सकते हैं। एकोमोडेटिव स्टांस अगर नहीं पता है तो मतलब कि भाई हम इकोनॉमी को ना बहुत ज्यादा लूज मॉनेटरी पॉलिसी रख रहे हैं, ना बहुत ज्यादा स्ट्रांग मॉनेटरी पॉलिसी रख रहे हैं। अभी के लिए लूज मॉनेटरी पॉलिसी है, जो इंटरेस्ट रेट्स हैं, रेपो रेट्स हैं, सरकार ने बहुत घटा रखे हैं। अभी के लिए अगर आप बैंकों से पैसा उठाओगे आपको बहुत कम इंटरेस्ट रेट पे उठ जाओगे। हाउसिंग लोन 6-7% पे उठा रहे हैं लोग इस समय पे, जबकि हाउसिंग लोन कभी 9-10% पे उठते नहीं थे पहले, 9-10% या 8% पे उठते थे, अब 6-6% पे आपको 7-7% पे हाउसिंग लोन्स मिल रहे हैं। क्यों हो रहा है ऐसा? इसीलिए हो रहा है क्योंकि आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने अपने बेंचमार्क इंटरेस्ट रेट्स को अनचेंज रखा है। अगर ये इंटरेस्ट रेट्स बढ़ा दिए जाएँगे तो जिस रेट पे बैंक लेंड कर रही है लोगों को वो रेट भी बढ़ जाएँगे, तो लोगों के लिए लोन महँगे हो जाएँगे। ये तो एक बात हो गई। अब अगर बात करो आप तो आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी अपने लोन्स को बढ़ा क्यों नहीं रही है? एक तो इसलिए नहीं बढ़ा रही है क्योंकि थोड़ा बहुत इन्फ्लेशन कम हुआ है। पहले इन्फ्लेशन ज्यादा था तो सोच रही थी कि बढ़ा दो तो इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ जाए, अब थोड़ा इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ गया है तो आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी चाह रही है कि थोड़ी और इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़े। उसके बाद अगर बात की जाए तो एग्रीकल्चर के प्रॉस्पेक्ट्स बहुत अच्छे देखने को मिले हैं कहीं ना कहीं हमारे देश में। कहीं ना कहीं हमारे देश में infrastructure के रिस्पेक्ट में यूनियन बजट में बहुत सारे अनाउंसमेंट किए गए। कोविड नाइनटीन का वैक्सीनेशन प्रोग्राम बहुत तेजी से इंडिया में चल रहा है। इनोवेशन और रिसर्च को पैसा एलोकेट किया गया है हमारे बजट में।
तो ये सब कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जिनको अगर आप आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के इस अकोमोडेटिव स्टांस के साथ मिला के देखते हो तो आगे आने वाले समय में हमारी इकोनॉमी के परफॉर्मेंस काफी अच्छी होती नजर आती है। समझ गए? अकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी स्टांस मतलब कि पैसे को कम इंटरेस्ट रेट पे लोगों को अवेलेबल कराना, बस यही मतलब है इसका। लेकिन कुछ गलत चीजें भी हैं, जैसे कि जो फार्म प्रोटेस्ट हो रहे हैं पंजाब हरियाणा यूपी में, कहीं ना कहीं ये हमारी गवर्नमेंट की क्रेडिबिलिटी को, ये हमारी सरकार की और देश की क्रेडिबिलिटी को कम करके दिखा रहा है। फिर यहाँ पे दो और चीजें हुई हैं, और ये दो चीजें अच्छी हैं या बुरी हैं इसके बारे में तो मैं कमेंट नहीं करूंगा। सरकार आगे आने वाले समय में बहुत सारा पैसा मार्केट में उतारने वाली है, बहुत सारा पैसा मार्केट में खत्म करने वाली है। आरबीआई सरकार की डेप्ट मैनेजर है, आरबीआई सरकार को पैसा बोरो करने में मदद कर रही है। अब आरबीआई सरकार को पैसा बोरो करने में मदद कर रही है दो प्रकार से। पहला प्रकार तो यह है कि जो स्मॉल इन्वेस्टर्स हैं, जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, अब वो सीधे सीधे गिल्ट एज सिक्योरिटीज खरीद सकते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज खरीद सकते हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। इस प्रपोजल को यहाँ पे मूट किया गया है और कहीं ना कहीं जो ऑनलाइन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है ई कुबेर प्लेटफॉर्म, वहां पे अब ई जो स्मॉल रिटेलर्स हैं, जो स्मॉल इन्वेस्टर्स हैं, वो भी सीधे सीधे रजिस्टर कर सकते हैं। ये एक स्टेप लिया है आरबीआई ने ताकि सरकार के पास पैसा थोड़ा अच्छी तरीके से पहुंच पाए। इसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाई है कल, small investors, retail investors can borrow government securities directly. आप मेरे यूट्यूब चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए, आपको कल शाम को वो वीडियो मिल जाएगी। जो लेटेस्ट वीडियो अभी के लिए मेरे चैनल पे पड़ी वो यही वाली है। एक बार इस वीडियो को जरूर देखिए जाके, आपको काफी कुछ जानने को मिलेगा। और एक है हेल्ड टू मैच्योरिटी। देखिए एसएलआर कोटा की सिक्योरिटी समझते हैं ना, एसएलआर स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियोज में जो सिक्योरिटीज रखती है बैंकें अपने पास, कॉमर्शियल बैंकें, उसमें हेल्ड टू मैच्योरिटी करके एक कॉलम होता है। ये जो हेल्ड टू मैच्योरिटी वाला कॉलम होता है, इसमें एक्सटेंशन दिया है आरबीआई ने किसको, इन बैंकों को। होता यह है कि जब कोई एक बैंक एसएलआर कोटा की सिक्योरिटी खरीदती है, तो जब वो बैंक एसएलआर कोटा की सिक्योरिटी खरीदती है तो उस सिक्योरिटी की एक मैच्योरिटी डेट होती है। उस मैच्योरिटी डेट के बाद एसएलआर कोटा की सिक्योरिटी को या तो बेच देना होगा बैंक को या नई सिक्योरिटीज खरीदनी होगी अपने एनडीटीएल के एसएलआर के कोटा को पूरा करने के लिए, net demand and time liabilities. ये net demand and time liabilities क्या होता है भाई, सरकार के पास, बैंकों के पास, सॉरी बैंकों के पास जितने डिपॉजिट्स आए वो पूरा का पूरा डिपॉजिट तो ना बैंक आगे लोन में घुमा देगी, तो उस डिपॉजिट्स में कुछ पैसा कैश रिजर्व रेशियो की तरह साइड में रखेगी, कुछ पैसा स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो की तरह साइड में रखेगी। इस स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो में बहुत से इंस्ट्रूमेंट्स होंगे, गोल्ड होगा, सिल्वर होगा और गवर्नमेंट बैक सिक्योरिटीज होंगी। वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती है एसएलआर कोटा वाली सिक्योरिटी। एसएलआर कोटा वाली सिक्योरिटी अगर आप खरीदते हो सरकार से तो आप सरकार को पैसे देते हो, लेकिन वो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए खरीदते हो। उस टाइम पीरियड में एक्सटेंशन दिया गया है आरबीआई के द्वारा किसको, इन बैंकों को। इस एक्सटेंशन की वजह से बैंकों को लंबे समय के लिए गारंटीड रेट ऑफ रिटर्न मिलेगा इन एसएलआर कोटा वाली सिक्योरिटी पे, और कहीं ना कहीं सरकार को भी एक्स्ट्रा पैसा मिलेगा।
तो ये इनहेंस्ड एच टू एम वाला जो मैच्योरिटी को आगे बढ़ाया गया है ना, इसको भी मैं एक अलग वीडियो समझाने की कोशिश करूंगा। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक कंसेप्ट है। ये दोनों वीडियोस आपको जल्दी मिल जाएंगी। एक तो एच टी एम वाली, दूसरा एफ सी आई जो एन एस एस एफ से बोरिंग कर रही है, ये वाली। तो यहाँ पे मैं अपने इस editorial Discussion को खत्म करता हूँ। आप अपने व्यू पॉइंट मुझे इस editorial Discussion के बाद नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you for watching this video friends, have a great day. Like जरूर कर दीजिएगा वीडियो को जाने से पहले।